कोई दीखने वाला है, सब कुछ तीमारदारों के भरूसे है यह आज तक संबादाता आज़दोष मिश्रा है जो बिहार में जनता को कोरोना के सामने बेसहारा छोड़ने वाली सरकार के खला लगातार दस तक दे रहे हैं सोमार को सारे देश ने देखा कैसे बिहार के आरा में सरकारी लापरवाही ने देखते ही देखते एक मरीज की जान ले लिए आरा के बाद आज़दोष मिश्रा बिहार में कोरोना की कयामत में जनता की हो रही दुर्दशा दिखाने के लिए गया पहुंचे हैं आज तक की टीम गया के सबसे बड़े सरकारी इस्पता अनुग्रह नारायन मगद मेडिकल कॉलिज पहुंची जहां आपको चारों तरह सिर्फ और सिर्फ संक्रमित मरीज और उनके तीमारदार ही दिखाई देगी मरीज ज्यादा है अस्पताल में बैड कम है इसलिए जमीन पर ही मरीजों का इलाज हो रहा है बिहार के अस्पतालों की स्थिति क्या है ये दिखाने के लिए दरसल शब्दों का प्रयोग करना ही नहीं पड़ रहा है दरसल मरीजों की संख्या इतनी ज़्यादा है कि बेड कम पड़ गए है ऑक्सिजन सिलेंडर तो परयाप्त है लेकिन अभी देखा कि आपने जो मरीज हमारे सामने आए उसको नाक पर लगाने के लिए दरसल जो मशीने लगती है जो तंतर लगता है वही नहीं लेकिन मरीजों को जिन्दा रहने के लिए सरकारी बदंदिजामी के साथ साथ सिस्टम की इस पुरानी बीमारी से भी लगना बढ़ रहा है जिसका ना भुष्टाचार है कि आपने बेट मांगा इंदे माइच जिए लगा दिया बैघक इसको दिया दुष। पहुन से स्टाब को को कु एब तक इनको दस भार जा कर नहीं बोलिये मैडम यह दवा बचा हुआ है मेडम यह जवा आपको देनी है, बीपी बढ़ा हुआ है, सुगर बढ़ा हुआ है, जल्दी, कोई डॉक्टर नहीं आते हैं, सिर्फ जो है नर्स सिर्फ देख रही है, हमारा मरीज कोमा में है, तीन दिन से कोमा में अभी तक कुछ मेजर नहीं उठाया है जिससे वो बढ़ सके हैं, कि कुछ यह सिस्टम की बढ़ाली सबसे ज्यादा परेशान करती है, एक तो अगनी अपनों को फोने के डर से यहां लेकर के आता है, पहले ही उसकी बीमारी को लेकर के परेशान है, और उसके उपर इस खिड़की से उस खिड़की दोड़ना, ताग पल भर में कभी भी किसी की ऑक्सीजन खत्म हो जाती है, तो कभी ऑक्सीजन मशीन दिक्कत आने लगती है, और कभी किसी कोने मरीज बेचैन होने लगता है, तो कभी दूसरे कोने से मदद के लिए चीख पुकार मज जाती है, कोई स्ट्रेचर पलेटा है, कोई कुर्सी पले तो सो दिर्ट सो पार कर गया हो गा सब इतने दिनों में यहां इस इस अस्पताल जिस दिजिए अक्सीजन की कमी से आपके परूसे हैं यहां है यहां कोई भी डॉक्टर निये समय डूपी पर हैं तो यहां हैं अन्दर बैटो दॉक्टर कंटर कंदर बाहर आते हैं कभी कोई अंदर से देख लेंगे यहां नहीं आते हैं यहां एक महिला का औक्सीजन खत्म हो गया है अब वह इस अमय काफी देर तक बिन ऑक्सीजन के और यह भी बता दोग इस समय कोई डॉक्टर या नर्स आपको इस वाड में नहीं दिखाई देगा दरसल ये वाड तो है ही नहीं उपर बेड नहीं है जान बचाने के लिए गड़े लगा दिये गए है ताकि कम से कम लोगों को अक्सिजन मिलता रहे छोटे सिलेंडर की किलत वाड बॉय बता चुके हैं और इस समय वो महिला राम भरो से पूरा अस्पताल वाड वॉय के हवाले है मरीज की जान भगवान भरो से है लेकिन अस्पताल प्रशासन इसी बात में खोश है कि जमीन पर ही सही वो इलाज तो कर रहा है किसी बिहार में पेशेंट को हम सफर नहीं कर देने बिहार में कैसे इलाज हो रहा है तस्वीरें इसकी गवाई दे रही है जहां कोई अपने मरीज को गोद में उठा कर ले जा रहा है तो कोई बेटा अपने पिता को पाइक से ही पटना जाने को मजबूर है गया जैसे शहर का यहाल है तो सोचिए बिहार के गाउं में सरकारी बदिंतिजामी और कोरोना मिलकर क्या तबाही मचा रहे होंगे आज दोश मिश्रा गया आज तक